नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Ds4 News में। जिन भाई से आज हम खासा बातचीत करने वाले हैं वो भी ब्राह्मण समाज से ही आते हैं और इनका नाम है पंडित मोहित गौड़ जी। और इनसे हम खासा बातचीत करेंगे कि जब से ये बहराइच मामला चला है और जिस तरीके से सच्चाई सामने आई है, इस पूरा घटना को लेकर के इन्हें मन, इनके मन में क्या कुछ चल रहा है, आपके मन में क्या कुछ चला सबसे पहले?
देखिए, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया और आपके सभी दर्शकों को मेरी तरफ से जय श्री राम। देखिए, बहराइच के अंदर जो भी घटना हुई वो सरासर गलत थी और सरासर, देखिए, चाहे कोई भी पक्ष हो, चाहे वो हिंदू पक्ष हो, चाहे वो मुस्लिम पक्ष हो, अगर आप किसी विशेष समुदाय के बीच में से रैली निकाल रहे हैं तो आपको किसी ने हक नहीं दिया कि आप वहाँ पे उसकी छत पे चढ़ के झंडा फहराएं, ठीक है, और वहाँ पे नारे नारे लगाएं। पर किंतु वहाँ पे जो मुस्लिम पक्ष ने जो काम किया, जो गोली मारने का काम किया, देखिए देश संविधान से चलता है, संविधान के तहत पे हमें कानून पर भरोसा रखना चाहिए था कि हाँ कानून उनको न्याय दिलाएगा और जिस व्यक्ति ने ये काम किया था उसको कड़ी से कड़ा सजा देगा। पर अपने हाथ में कानून लेके, अपने हाथ में कानून लेने के बाद अगर आप ये कह रहे हो कि हम सही हैं तो वो भी गलत है। पर जिस कदर जो दो उपद्रवी जो पकड़े गए हैं इस टाइम पे, उन्होंने साफ साफ एक स्टिंग ऑपरेशन में कहा है कि ये एक पूरा प्री प्लान हमने ये काम किया है। तो अब क्या UP Police, अब क्या ये बाबा की सरकार इन आरोपियों की सख्त से सख्त कार्रवाई करेगी क्या? ये जो दंगा और जो देश का माहौल, जो प्रदेश का माहौल जो बिगाड़ने की साजिश रची गई, जिस प्रकार से देश के अंदर, आपका आपका राज्य के अंदर हिंदू और मुस्लिम की कावियत खड़ी करी गई, इसके ऊपर अब बाबा क्या एक्शन लेंगे? जी
लेकिन सवाल यही है पंडित मोहित जी कि देखिए, फिलहाल अभी तो ये खबरें चल रही हैं कि उनकी गिरफ्तारी हो गई है, लेकिन आपको ये नहीं लगता कि जो है किसी के छत पे चढ़ करके इस तरीके से दूसरे धर्म का झंडा निकाल करके अपमानित करना, फिर इस तरीके से करना?
देखिए, मैंने पहले मैंने पहले ये बात बोली, मैंने बार बार एक बात बोली कि आप किसी के घर पे जाके देखिए, किसी के घर में माँ बहन बेटी किस ढंग से है, क्या है, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है ना, ये मैटर नहीं करता। आप किसी के घर के अंदर घुस के, आप किसी के छत पे चढ़ के वहाँ झंडा फैला रहे हो, विशेष धर्म के नारे लगा रहे हो, ये सरासर गलत है। और हाँ, वो जितने भी लोग थे, जितने भी लोग जो रैली निकाले थे, उनके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं? उन तीन लड़कों के ऊपर ही कार्रवाई क्यों हुई जिनके घर के अंदर ये लोग घुस के वहाँ पे दंगा और उपद्रव कर रहे थे? क्यों पुलिस वहाँ पे मूकदर्शक बन के खड़ी हुई थी और क्यों पुलिस ने वहाँ पे कार्रवाई क्यों नहीं करी? और अब तो आरोपी भी कह रहे हैं कि वहाँ पे जो भी कुछ हुआ वो प्री प्लान हुआ। और मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि यूपी के अंदर उपचुनाव को देखते हुए ये जो काम किया गया, जो हिंदू और मुस्लिम की जो आग बढ़ाई गई है, ये कहीं ना कहीं उपचुनाव को लेके है। और मैं एक बात कह देना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से आपके सभी दर्शकों को कि उनके उनके बेटे, उन नेताओं के बेटे जो दंगा फैलाने की बात करते हैं, वो विदेशों में अपनी अच्छी पढ़ाई करते हैं, वो आज बीसीसीआई के आपका चीफ हैं और उनके बेटे कहीं राज्य मंत्री हैं तो कहीं आपका केंद्र मंत्री हैं और कहीं वो विधायक हैं। पर आपके बेटे, उन अंधभक्तों के बेटे, वो तलवार लेके नारे लगा के निकलते हैं और हाँ, उन्हीं के ऊपर आरोप लगते हैं, वो पीड़ित होते हैं और उन्हीं के ऊपर मुकदमे होते हैं। जी
लेकिन सवाल ये है कि आपको नहीं लगता है कि जो है दूसरे साइड से ये भी आरोप लगाया गया कि पत्थरबाजी पहले की गई, उधर से आरोप लगाया गया कि जो है गंदे गंदे गाने चलाए जा रहे हैं।
आपने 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 वीडियो देखी? आपने वीडियो देखी? अगर हिंदू बहुल क्षेत्र के अंदर, आप मेरी बात समझने की कोशिश करना, हिंदू बहुल क्षेत्र के अंदर अगर यहीं पे अगर ये जितने भी मुस्लिम है, मुस्लिम समुदाय है, अगर यही झंडा लेके निकल पड़ता और नारे लगाते हुए निकलता तो क्या आप बताइए क्या होता? अगर वहीं पे किसी एक हिंदू के घर पे अगर कोई मुसलमान व्यक्ति अपना झंडा, हरा झंडा लगा देता तो क्या होता? अब तक बाबा की सरकार बुलडोजर चला के उन्हीं उसी समुदाय को दबाने की कोशिश करती और उसी प्रकार से आज भी जो पीड़ित हैं उनके साथ भी उनको दबाने की कोशिश कर रही है। पर मैं कहना चाहूँगा, आपने संविधान को हाथ में लिया, आपने देश के कानून को हाथ में लिया, आपके साथ सजा होनी चाहिए। पर बुलडोजर चलाना एक सजा नहीं है। बुलडोजर चलाना आपके संविधान में नहीं लिखा हुआ, ये कोई सजा नहीं है। आपको सजा कानून की प्रक्रिया में रह के देनी चाहिए और कानून के तहत में सरकार को अपना कार्य करना चाहिए। जी।
हम्म, लेकिन लेकिन जिसपे जिन मकानों पे जो चस्पा लगाया गया है कि भैया ये ये मकान चिन्हित किए गए हैं अवैध तरीके से,
क्या मिश्र के मिश्र के घर पे जाके आपने आपने आ, आपने क्रॉस लगाया? आपने लगाया वहाँ पे जाके? जो जो व्यक्ति आपका ऊपर चढ़ के झंडा फहरा रहा था उसके घर पे चढ़ा क्या? जिन लोगों ने, जिन उग्रवादी लोगों ने ये दंगा फैलाने की कोशिश करी, उनके घरों पे जाके चिन्ह लगा क्या? आप बताइए क्यों नहीं लगा अब तक, किस लिए नहीं लगा? आप वैसे तो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, राष्ट्रवाद की बातें करते हैं, क्या ये राष्ट्रवाद के खिलाफ है या नहीं है? जो आरोपी हैं उनके घर पे आपने चिन्ह नहीं लगाया, जो आरोप ठीक है आपने कानून हाथ में लिया, आप उनको जेल में डालें, आप तो उनका एनकाउंटर भी कर रहे हैं, उसके बाद भी आप घर तोड़ने का कार्य कर रहे हैं, ये कौन सा उचित है? जी।
लेकिन सवाल यह है कि आप भी उसी समाज से आते हैं और जिन दो लोगों को स्टिंग के जो स्टिंग किया गया है, वीडियो वायरल हुआ है, UP Police ने जो है एक्टिव हुई और उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया। लेकिन सवाल यह है कि आप भी उसी समाज से आते हैं, क्या आपको नहीं लगता है कि जो है कुछ एक संदेश देना चाहिए, अपने लोगों को जागरूक करना चाहिए कि भाई इस तरीके से गलत काम में नहीं जाना चाहिए? क्या आपको नहीं लगता है?
देखिए, हम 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 लोग हम लोग ब्राह्मण समाज से आते हैं, ठीक है। और ब्राह्मणों की प्रवृत्ति, देखिए ब्राह्मणों की जो प्रवृत्ति रही है शुरू से, वो ज्ञान देने की रही है।
ज्ञान देने का काम है आप लोगों का।
और मैं कह देना चाहता हूँ कि कुछ चंद नेता अपनी रोटी सेकने के लिए, अपनी कुर्सी और सत्ता को खेलने के लिए वो ये कार्य कर रहे हैं कि समाज को भड़काने का काम कर रहे हैं, समाज को गुमराह करने का काम कर रहे हैं। पर मैं हाँ मैं कहना चाहता हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ मैं ब्राह्मण समाज को नहीं, मैं जितने भी हिंदू के हिंदू धर्म के जितने भी समाज हैं उन सबसे एक बात कहना चाहता हूँ, एक अपील करना चाहता हूँ कि इन नेताओं के चक्कर में, इनके तोड़ने की राजनीति के चक्कर में इस कदर का विष ना फैलाएं जिस कदर आप एक समय पर हिंदू और मुसलमान साथ ना बैठ पाएँ। जी।
क्या आपको लगता है कि अचानक से जो माहौल बनता जा रहा है उसके पीछे की क्या वजह हो सकती है? क्या ऐसा
देखिए, उपचुनाव यूपी में उपचुनाव है, मोदी सरकार, योगी सरकार के पास कोई आपका मुद्दा नहीं है, विकास का कोई मुद्दा नहीं है, शिक्षा का कोई मुद्दा नहीं है, आपका बेरोजगारी का कोई मुद्दा नहीं है, गरीबी का कोई मुद्दा नहीं है।
योगी सरकार के पास सिर्फ और सिर्फ, और मैं कह देना चाहता हूँ आज जिस कदर देश की राजनीति घूम रही है, देश की राजनीति में से, और मैं कह देना चाहता हूँ अगर देश के अंदर मुसलमान शांत बैठ जाएं, वो कोई रिएक्शन ना दें किसी भी बात का, तो इस देश की जो सरकार जो चल रही है, जो मोदी और योगी तानाशाही सरकार चल रही है, ये चुनाव नहीं जीत पाएंगे। मैं गारंटी लिख के देना चाहता हूँ जी।
लेकिन अभी जो फिलहाल चल रहा है, चलिए आप इसको चुनाव से जोड़ रहे हैं, तमाम विपक्षी पार्टियां भी उत्तर प्रदेश के अंदर जो इसको चुनाव से जोड़ रही हैं कि जो है जिस तरीके
साफ साफ एक बात, कार्रवाई मिश्र के घर पे क्यों नहीं हुई, क्यों चिन्हित नहीं किया गया, बताइए आप मुझे, क्यों नहीं किया गया?
नहीं
क्या उसने आरोप नहीं किया? क्या आपने आरोप नहीं किया?
नहीं बताया ये जा रहा है कि जिन जिन तेईस चौबीस घरों पे जो चिन्हित किए गए हैं उसमें दो तीन हिंदुओं के घर भी हैं चिन्हित किए गए हैं,
देखिए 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 देखिए, आप एक बात समझने की कोशिश करिए।
तो इसमें कहाँ एक तरफा कार्रवाई है?
देखिए आप आप एक, देखिए मैं एक विशेष समुदाय का कोई समर्थन नहीं कर रहा, जो जिसने गलत किया उसके साथ सजा होनी चाहिए।
नहीं, लेकिन सरकार पे आप गलत आरोप लगा रहे हैं ना,
आप, आप मेरी, आप सरकार की, सरकार की मंशा ही यही है। आप एक बात बताने की कोशिश करिए कि समुदाय, एक विशेष समुदाय को नीचा दिखाने की कोशिश होती है हर बार, क्यों होती है?
वो कैसे, वो कैसे?
आप देखिए, आप यहाँ पे भी देखिए, आपने पूरे मुसलमान समाज को ही गलत दिखाया, उन्हें पत्थरबाजी कर दी। कभी आप मुसलमानों को रोहिंग्या बता देते हो, कभी आप मुसलमानों को आतंकवादी बता देते हो, और हाँ जो इस तानाशाह सरकार के खिलाफ अपनी आवाज़ उठाता है आप उसे पाकिस्तानी बता देते हो, खालिस्तानी बता देते हो, और हाँ जो हिंदू लोग हैं उनको आप बोल देते हो कि ये सॉफ्ट हिंदू हैं। इस प्रकार से चीज़ें नहीं चलेंगी। सरकार के सामने खड़े होकर आंख में आंख डाल के सवाल करना भी एक राष्ट्रवादिता है। जी
आपको क्या लगता है कि जो पूरी घटना हुई है, जिस तरीके से सच्चाई खुल करके सामने आई है, स्टिंग वीडियो सामने आई है, क्या लगता है कि अब किस तरीके से कार्रवाई की जाएगी?
देखिए, सरकार, सरकार आरोपियों के बचाने की कोशिश ना करे, धर्म देख के इंसाफ देने की कोशिश ना करे।
और ये अरेस्टिंग हो गई है,
जिसने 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 गलत कार्य किया है उसके साथ उसको सजा दिलाने की कोशिश करे। और हाँ, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि हिंदू और मुसलमान की दीवार से हटो और देश को आगे बढ़ाने की राजनीति करो। जी
लेकिन दोनों जो उपद्रवी हैं, मैं वही बार बार आपसे सवाल पूछ रहा हूं, उन दोनों की गिरफ्तारी हुई है ना? आप ऐसे कैसे कह सकते हैं कि सरकार इस पर काम नहीं कर रही है?
देखिए देखिए आप एक बात बताइए, जिनके घर पे जिनके घर पे झंडा लहराया गया है ना, आपने क्या वीडियो ने पुष्ट किया था कि उन्होंने ही गोली मारी है?
और जो है
बताइए आप मुझे। वीडियो ने पुष्टिकरण थोड़ी किया था, भीड़ थी, ठीक। मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा, आपने उनका एनकाउंटर कर दिया। जो वीडियो में खुद ये बात कबूल रहे हैं कि हाँ ये हमने प्री प्लान किया है, वहाँ पे घर जलाने की भी हमारी मंशा थी, वहाँ पे हमारा आतंक फैलाने की भी मंशा थी, वहाँ पे हमारा दंगा फैलाने की भी मंशा थी, आप उनके साथ कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे? क्यों नहीं अब तक उनके एनकाउंटर है? अगर यहीं पे कोई अब्दुल इस चीज़ को आके कबूल करता तो उस अब्दुल की अब तक गोली मार मार भी दी जाती और उसकी आपका उसका एनकाउंटर कर दिया जाता।
लेकिन बुलडोजर तैयार है। आज भी देखिए कि बाबा जी कहते हैं कि इंसाफ मिलेगा और अगले दिन एनकाउंटर।
बुलडोजर सिर्फ और सिर्फ खाली, देखिए बुलडोजर बुलडोजर सिर्फ और सिर्फ खाली गरीब, वंचित, शोषित और एक विशेष समुदाय के लिए तैयार है, वह है मुसलमान समाज। जी।
फिलहाल हम जो एक दो सवाल और पूछेंगे और आपसे उसके बाद फिर ख़त्म करेंगे। सवाल देखिए यही है कि एक तरफ जो है तमाम वीडियो के बीच, तमाम सुर्खियों के बीच, तमाम खबरों के बीच एक चैनल जाता है और किस तरीके से पूरे घटना को जो है कैद करके लाता है, किस तरीके से दो आरोपी को पकड़ा जाता है। सवाल यह है कि एक समाज को लेकर के गलत कह लीजिए कि आरोप लगाया जा रहा था, लेकिन जब सच्चाई खुल के आती है तो कुछ और ही सामने आती है। ऐसे कंडीशन में आप लोगों के मन में क्या कुछ चलता है?
देखिए, साफ साफ एक बात है कि सरकार जो है, है ना, सरकार आज के समय में तानाशाह बन के, जाति देख के, समुदाय देख के, धर्म देख के कार्रवाई करने का कार्य करती है। सरकार जो है आपका जो जिसने अधर्म किया है उसको कभी आपको सजा नहीं दिलवाएगी। सरकार सिर्फ और सिर्फ खाली कुछ विशेष समुदाय को बचा के, और हाँ जो आपका आपका एक समुदाय है जिसको आप टारगेट कर रहे हो, चाहे आप उसको रोहिंग्या कह लो, चाहे आप उसको कुछ भी कह लो, आप मेरी बात समझने की कोशिश करिए। आप एक चीज़ देखिए, आप गाजियाबाद के अंदर ही देखिएगा, गाजियाबाद के अंदर एक विशेष समुदाय को समझ के, है ना, लाठी चार्ज कर दी गई, पुलिस ने क्या कार्रवाई करी, क्या कार्रवाई करी? सिर्फ जेल में डाल दी गई, कार्रवाई नहीं होती। जो लोग पिटे उनकी भी तो बात थी। आप ऐसी आप बहराइच में देख लीजिए, बहराइच के अंदर क्या हुआ, बहराइच के अंदर आप छत पे चढ़ जाते हो, किसी के घर के अंदर घुस जाते हो, ये कौन से संविधान में लिखा है कि किसी के घर में आप घुस के आप झंडा फहरा दो? आप बताओ मुझे ये कहाँ लिखा है?
नहीं, कह रहे हैं गंदे गंदे गाने बजा रहे थे।
देखिए, आप एक बात सोचने की कोशिश करिए, आप बात जब आप वीडियो पे पुष्टि कर रहे हो तो वीडियो के अंदर गंदे गंदे गाने बज रहे थे, आप बताइए वीडियो के अंदर गंदे गंदे गाने बज रहे थे क्या? देखिए, साफ और साफ जितनी भी चीज़ें चल रही हैं आज के समय में, आप ये समझने की कोशिश करिए, देश के अंदर विष फैलाया जा रहा है, देश का जो नक्शा है, जो देश का जो असली जो नक्शा है उसे बिगाड़ने की कोशिश करी जा रही है। और, और जो कहते हैं गम, आ, गंगा और जम, आ, गंगा जमनी जो तहजीब है, है ना, उसको बिगाड़ने का कार्य किया जा रहा है।
गंगा जमुना जी।
जी,
लेकिन आप उस समुदाय को आप कुछ नहीं कह रहे हैं कि जो है, चलिए एक ने तो गलती करी ही कि भाई छत पे चढ़ करके किसी विशेष धर्म का निकाला और
मैंने बोला मैंने बोला संविधान के तहत में काम होना चाहिए, संविधान के दायरे में आके आपने एनकाउंटर कर दिया, आपने एनकाउंटर कर दिया, एनकाउंटर कहाँ लिखा है? वो लोग कहीं भाग रहे थे क्या, पुलिस के ऊपर मुठभेड़ कर रहे थे क्या? सोचने का विषय है। जी।
चलिए, तो आप आप लास्ट में आप कैसे देखते हैं कि दोनों समुदाय के लोगों को एक अच्छी जो है मैसेज जाए, दोनों दोनों का भाईचारा बने?
देखिए, मैं मैं एक बात कहना चाहता हूँ, ये देश गांधी का देश है, ये देश गोडसे का देश नहीं है। या नफरत नफरत नहीं चलेगी। ये यहाँ पे जो देश के जो लोग हैं, जितने भी मैं युवा पीढ़ी से साफ साफ कहना चाहूँगा, देखिए इनका काम है आप लोगों को राह से भटकाने का और वहीं पे आप लोगों को दंगाई बनाने का। इन ये लोग ना आपको रोजगार दे सकते हैं या ना ये लोग आपको अच्छी शिक्षा दे सकते हैं। अतः मैं अपील करना चाहता हूँ कि देश को एक प्रेम से चलाने का कार्य किया जाए, जो जो सोच गांधी जी की थी उनकी राह पे चल के इस देश को आगे बढ़ाने का कार्य किया जाए। जी।
अच्छा, एक आखिरी सवाल और छोटा सा सवाल है कि आप भी ब्राह्मण समाज से आते हैं और जो पकड़े गए हैं वो भी ब्राह्मण समाज से आते हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि जो है आप क्या संदेश देना चाहते हैं, और जब ऐसी घटनाएं होती हैं और उसमें आपके समाज के लोग पकड़े जाते हैं, चाहे सामने आता है नाम, तब आपके दिल में क्या गुजर गुजरता है कि भाई इस तरीके के क्यों कार्य किए जा रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो दिल दुखता है कि ब्राह्मण समाज जो ज्ञान देने का प्रतीक है, अगर वो ही अगर डमक डगमगा जाएगा तो बाकी के समुदाय क्या करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि देश जो राज्य की जो सरकार है ना, वो चाहती है कि कहीं ना कहीं ब्राह्मण समाज जो है वो भटके और वो अपनी राह से भटक के जो युवा पीढ़ी है, देखिए आपने देखा होगा आज का जो युवा है, है ना, आज का जो युवा है वो देश में भाईचारे पे यकीन नहीं रख पा रहा। आपने कहीं ना कहीं देखा होगा आज का जो युवा है वो भाईचारे पे यकीन नहीं।
क्यों यार ऐसा क्यों हो रहा है?
देखिए, नफरत फैलाने की कोशिश है। देश की जो राजनीति का जो माहौल है, राजनीतिक माहौल जो है वो इस कदर बिगड़ चुका है कि लोग आपस में बैठने को तैयार नहीं है। लोग आपस में बैठ के पानी पीना तो दूर की बात है, आज के समय में हाथ मिलाने को तैयार नहीं है। ऐसे अनेकों कितने एग्जाम्पल है स्कूलों के अंदर आज क्या चल रहा है ये सब भली बात ही जानते हैं। पर हाँ, मैं फिर भी एक अपील करना चाहूँगा, संगठित रहें, शिक्षित बने और आगे बढ़ें, देश के विकास में कार्य करें, देश का साथ दें, देश को आगे ले जाने का काम करें। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया पंडित मोहित जी मौजूद रहे।